नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों, हाजिर हूँ मैं एक नया वीडियो, नया टॉपिक लेकर। और दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है shrimp प्लांट की जानकारी, उसकी केयर के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहे लास्ट तक के पूरा वीडियो मेरा वॉच कीजिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत हम थोड़ा सा इन फूलों को दिखा देते हैं क्योंकि बहुत खूबसूरत लग रहे हैं और अडेनियम हमारे अभी भी खिल रहे हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से खिल रहे हैं, ये लाइट वाला है। और इधर गुलाब भी देखिए काफ़ी खिल रहे हैं और इधर भी गुलाब खिल रहे हैं दोस्तों। और इधर भी हमारे गार्डन में काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए बस थोड़ा सा अपडेट दे देती हूँ मैं कि देखिए चारों तरफ फूल ही फूल दिख रहे हैं। इधर कोलियस प्लांट है और इस प्रकार चल रहा है हमारा गार्डन। और इधर भी देखिए दोस्तों, इधर भी ये फ्लावरिंग चालू है। और इधर हमारे मुसंडा प्लांट और आज ये कनेर पहली बार खिला है दोस्तों, ये ऑरेंज कलर का है। और इस छत पे भी काफ़ी अच्छे से ब्लूमिंग हो रही है दोस्तों। मैं जल्दी जल्दी बता देती हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहे हैं दोस्तों सामने से। ये देखिए कितने फूल खिले हुए हैं। और इधर हिबिकस भी काफ़ी अच्छे से हिबिकस भी खिले हैं, काफ़ी फूल खिले हैं। ये देखिए ये हिबिकस है, ये मिर्ची हिबिकस है, ये कटिंग से लगाया था दोस्तों। एक वैरायटी ये वाली है, ये चाइना हिबिकस है, ये देसी वाले वाइट है। और इधर पिंक वाला भी है, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लगते हैं देसी। और इधर आलमांडा है। और इधर भी देखिए मेरी गोल्ड अब काफ़ी अच्छे से चल रहा है। इधर हमारी बेल है, तो कुछ इस प्रकार चल रहा है हमारा ये वाला गार्डन भी। तो चलिए दोस्तों अब हम टॉपिक पे आते हैं और ले चलते हैं आपको अपने प्लांट्स के पास में। तो चलिए, तो ये देखिए दोस्तों, ये है हमारा shrimp प्लांट और इसको लॉलीपॉप के भी नाम से जाना जाता है क्योंकि इसके फूल बिल्कुल वैसे ही होते हैं जैसे लॉलीपॉप की डंडी में लगे हुए रहते हैं। तो दोस्तों इसको shrimp भी बोलते हैं और एक लॉलीपॉप भी बोलते हैं। और दोस्तों ये बहुत ही इजी प्लांट है, बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है और ये कटिंग के द्वारा बहुत ही आसानी से लग जाता है। दोस्तों मैंने तो अभी तक इसको कटिंग से ही ग्रो किया है और बहुत ही इजी तरह से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इसकी जो स्टेम होती है, ये स्टेम अगर नीचे झुककर और ये स्टेम अगर मिट्टी में दब जाती है तो वहीं से रूट से बन जाती है और एक प्लांट से कई प्लांट बन जाते हैं। और मेरे पास पहले था वो ख़त्म हो गया दोस्तों, और ये मैं फिर से एक कटिंग लेके आई थी, फिर उससे ग्रो किया और बहुत जल्दी ये सरवाइव हो जाता है। और दोस्तों ये परमानेंट प्लांट है, बहुत ही इजी प्लांट है और फूल भी बहुत खूबसूरत लगते हैं। बारह महीने दोस्तों इसमें फूल खिलते रहते हैं। बस जब तेज़ गर्मी होती है उस समय इसके फूल बंद हो जाते हैं, बाकी बारिश से जो स्टार्ट होते हैं तो पूरी सर्दी भर इसके फूल आते रहते हैं, आते रहते हैं। तो बहुत ही अच्छा प्लांट है और ज़्यादा कोई ख़ास केयर की भी ज़रूरत नहीं होती है दोस्तों, थोड़ी बहुत केयर कर लेते हैं उसी में हम ये अच्छे से सर्वाइव हो जाता है। सो, तो सबसे पहले मैं इसके पॉट की बात करूँगी। तो दोस्तों ये छोटे पॉट में भी हो जाता है और बड़े पॉट में भी होता है। ये देखिए पह, पहले मेरे पास बहुत ही बड़ा पॉट में था, 10-12 इंच के गमले में था, और अब मैंने इसको ये मुश्किल से ये छः इंच का गमला होगा, छः या सात इंच का, तो उसमें भी बहुत ही अच्छे से सर्वाइव हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप 10 से 12 इंच का पॉट अगर लेते हैं तो उसमें बहुत ही अच्छे से बुशी हो जाता है। और दोस्तों ये एक झाड़ी नुमा प्लांट है दोस्तों, इसको सहारा देना पड़ता है, क्योंकि अगर सहारा नहीं देंगे तो इसकी स्टेम इधर उधर झाड़ियों की तरह फैलती है। इसलिए ये देखिए कोई भी डंडी या स्टिक से इसको सहारा देना ज़रूरी होता है। और दोस्तों ये बढ़ के कम से कम तीन फीट तक के भी ऊंचा हो जाता है, इससे ज़्यादा ऊंचा तो नहीं देखा मैंने, घुटने तक के हो जाता है। अगर हम अच्छी केयर करें तो भी कमर तक होता है, उससे ऊपर नहीं होता है, क्योंकि ये झाड़ी नुमा प्लांट है तो नीचे की तरफ भी झुक झुक के मतलब इसकी स्टेम झुकती है, ऊपर की तरफ ज़्यादा नहीं रहती है। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे पॉट की, तो पॉट आप चाहे कैसा भी लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सफिशेंट सफिशेंट होता है। आठ इंच के पॉट तक के सात आठ दस इंच के पॉट तक के बहुत ही अच्छा रहता है। तो दोस्तों मिट्टी की अगर बात करूं तो मिट्टी कोई ख़ास नहीं बनाना पड़ता है। इसको जो हम बनाते हैं साधारण से मिट्टी फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल ले लीजिए, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट, और थर्टी परसेंट इसमें गोबर खाद मिला लीजिए या तो वर्मी कंपोस्ट मिला लीजिए। और क्योंकि दोस्तों चाहे कितना भी इजी प्लांट हो, जब हम गमले में लगाते हैं तो एक सीमित मात्रा में उसको खान पान मिलता है, और जब ज़मीन पे लगता है तो धरती माता हमारी ज़मीन में ऑलरेडी इतने सारे न्यूट्रिशन भरे रहते हैं कि उसको कुछ चीज़ देने की ज़रूरत नहीं होती है। वो धरती माँ खुद ही अपना खाना जो भी है, प्लांट अपना खाना धरती माँ से ले लेता है, नीचे ज़मीन की मिट्टी से ले लेता है। और चूँकि हम गमले में लगाते हैं तो दोस्तों थोड़ा ना थोड़ा तो हमें फर्टिलाइज़र मिलाना ही पड़ता है, क्योंकि उनका एरिया सीमित होता है और सीमित एरिया में कोई भी जो पोषक तत्व है वो नहीं मिलते, इसलिए हमें थोड़ा ना थोड़ा तो गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट मिलाना चाहिए। तो थर्टी परसेंट मिला सकते हैं और आप दस परसेंट नीम खली मिला लीजिए और ट्वेंटी परसेंट आप इसमें सैंड मिला लीजिए, क्योंकि पोरस मिट्टी बनाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों सभी गमले की पोरस मिट्टी होती है। अगर पोरस मिट्टी नहीं बनाएँगे, सैंडी मिट्टी, या तो आपकी मिट्टी ऐसी भुरभुरी हो तो चल जाती है, या तो अगर चिकनी मिट्टी है तो चिकनी मिट्टी क्या है, वो जड़ों को ऐसे बाँध देती है, कितना भी कैसा भी प्लांट हो जड़ ऐसी बन जाती है, इसलिए आप सैंड की मात्रा भी लीजिए। और अगर नीम खली नहीं हो तो थोड़ा सा फंजीसाइड का पाउडर मिला लीजिए। दोस्तों थोड़ा सा अगर हम और भी मिट्टी की बनाते हैं, थोड़ा सा केयरफुली कर लेंगे तो कुछ नहीं होगा। हमारा प्लांट, हम हम चाहते हैं कि हमारा प्लांट ख़राब ना हो, तो इसलिए हम थोड़ी सी अच्छी मिट्टी बना ही लेते हैं गमले के हिसाब से। तो इस प्रकार आप मिट्टी बना लीजिए। और दोस्तों धूप की अगर बात करूं तो ये जो बहुत तेज़ गर्मी की धूप ये सहन नहीं करता है, इसके पत्ते जल जाते हैं, फूल जल जाते हैं, क्योंकि पत्ते भी, फूल भी इनकी पंखुड़ियाँ दोस्तों, ये फूल छोटे-छोटे से जो बीच के हैं ये फूल होते हैं, बाकी इसकी जो पत्तियां हैं वही कलरफुल होती है। और ऊपर से जैसे मुसंडा प्लांट का होता है उसी प्रकार ये भी है। तो दोस्तों एकदम तेज़ गर्मी में नहीं रखते हैं, और जब सर्दी की गर्मी होती है उस समय तो दोस्तों इसको पूरी धूप में रखना चाहिए, तो उस समय आप पूरी धूप में रख सकते हैं। और अगर मैं वाटरिंग की बात करूं तो वाटरिंग को दोस्तों देख के दीजिए, और मॉइस्चर इसको पसंद है, मॉइस्चर बनाए रखिएगा इस प्लांट के लिए, क्योंकि थोड़ा सा भी पानी कम होता है तो ये एकदम अपने आप मुरझा जाता है ये प्लांट, और पत्तियां भी मुरझा जाती है। तो मॉइस्चर बना के रखे और ओवर वाटरिंग ना करे, ना ज़्यादा पानी डाले और दलदली मिट्टी ना करे। तो इस प्रकार इसकी वाटरिंग का ध्यान रख सकते हैं। और दोस्तों अगर मैं फर्टिलाइज़र की अगर मैं बात करूं तो फर्टिलाइज़र इसको, जिससे हम और प्लांट को जो हैवी फर्टिलाइज़र होते हैं, जिसको हम हर पंद्रह दिन बीस दिन में फर्टिलाइज़र देते हैं, तो दोस्तों ये फूलों वाला प्लांट है तो फर्टिलाइज़र इसको भी लगता है, लेकिन बहुत कम लगता है। महीने में डेढ़ महीने में अगर हम एक बार, जब इसकी कलियां बनती है उस समय हम एक बार इसमें फर्टिलाइज़र डाल देते हैं, उसके बाद में महीनों नहीं डालेंगे तो भी चल जाएगा। एक महीने डेढ़ महीने या सवा महीने के बीच में इसको कोई भी फर्टिलाइज़र, गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट या और भी लिक्विड खाद आते हैं, जैसे चाय पत्ती या सरसों खली का लिक्विड वाला कोई सा भी फर्टिलाइज़र हम डालेंगे तो ये सर्वाइव हो जाएगा। और दोस्तों समय समय पे आप मिट्टी की गुड़ाई करती रहिए और हमारी जो गमला है उसको साफ़ सुथरा रखिए। ये तो हर प्लांट के बारे में बोला जाता है कि मिट्टी को साफ़ सुथरा रखना चाहिए हमारे जो पॉट को, क्योंकि पत्ते वत्ते रहेंगे, गंदा रहेगा तो फंगस लगने का डर रहता है। इसलिए मेरे मैं ये चीज़ करती रहती हूँ। और ख़राब पत्ती है इसको हटा दीजिए। और दोस्तों सबसे ख़ास बात मैं बताऊँ, इसकी हर समय प्रूनिंग करना करना चाहिए। जैसे ये बारिश शुरू होने वाली होती है, उसके पहले इसको आप प्रून कर लीजिए, क्योंकि प्रूनिंग से इसमें क्या फिर बारिश के समय इसमें कलियाँ बनती है और फूल आते हैं तो बारिश के पहले इसकी प्रूनिंग करना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर प्रूनिंग नहीं करेंगे, कटाई छटाई नहीं करेंगे तो ये प्लांट बहुत ही झाड़ीनुमा हो जाता, बहुत ज़्यादा फलता है फैलता है, सॉरी। तो इसकी कटिंग करना बहुत ही आवश्यक होती है समय समय पर। और दोस्तों फंगस तो मैंने नहीं देखा है इसको कि कोई फंगस लगती है, लेकिन फिर भी हमारे और प्लांट के साथ रहता है तो फंगस अगर लग जाती है तो नीम खली का ऑयल से स्प्रे कर दीजिए, या तो उसमें एक लीटर पानी में चार बूंद शैम्पू का डाल के और थोड़ा सा नीम खली का, वो सॉरी, नीम ऑयल जो रहता है वो मिला के और ऐसे भी स्प्रे करेंगे तो सारे कीड़े मर जाते हैं। मिलीबग का इसमें शायद अटैक होता है, मैंने देखा है कि मिलीबग लग जाती है, तो उस समय यही प्रयोग कर सकते हैं। तो या कोई भी फंजीसाइड का पाउडर ले लीजिए, उसको घोल कर उसको भी लगा सकते हैं, उसको, उसका भी स्प्रे कर सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार इसकी केयर कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा प्लांट है अगर आपके पास नहीं है। और इसके कलर भी दोस्तों दो तीन कलर आते हैं, एक येलो कलर आता है, एक ये ऑरेंज कलर आता है, एक रेड कलर आता है, ऐसे दो तीन कलर आते हैं और बहुत ही अच्छा है। अगर आपने नहीं लगाया है तो कहीं से भी आप इसकी कटिंग ला के और इस समय बहुत ही अच्छा समय है, बरसात के दिनों में इसकी कटिंग लगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।